अगर ये पाकिस्तान जाता है तो इसे इंडिया वापस नही आने देंगे तर्जन अंसारी आई ये भारत मता की जे बारत मता की जै पैजानंसरी बारत मता की जै बारत मता की जै पाइजान अंसारी है इसे बापस इंडिया नहीं आने चाहिए नहीं आने देंगे बारत माता की जै इंकलोब जिंदाबाद इंकलोब जिंदाबाद हमने वहन किया है तो यह अगर इंडिया में होने के नाते यह पाकिस्तान से लड़की से निकाय कर रहा है क्या इंडिया में लड़कियों की कमी है क्या इंडिया में लड़किया नहीं होने देंगे अगर यह व्यक्ति फैजान अंसारी नाम का व्यक्ति अगर यह पाकिस्तान जाता है तो इसे इंडिया वापास कभी नहीं आने देंगे तो हम सब लोगों ने प्लैन किया है कि ऐसा हम नहीं होने देंगे और देश को जागरूप करने की कोशिश कर रहे हैं आप लोग भी सारे लोग सपोर्ट कीजिया हम लोगों को और आप क्या कुछ कहना चाहूँगे जिस तरीके से क्रोध आप लोगों का दिख रहा है कि पोस्टर अभी आपने जलाया है उनका मैं यही कहना चाहूँगा कि ऐसे लोग इंडिया में रहने ही नहीं चाहिए यह इंडिया में रहने के लाये के नहीं है यह देश द्रोही हैं और इनको पाकिस्तान अगर यह जाते हैं तो वहीं कहीं रह जाएं यह इंडिया में कदम वापस रखने ही नहीं दूंगा इनको लेकिन आपको क्या लगता है हाली में हमने एक इंटर्व्यू उनका किया था तो कहीं ना कहीं वो निखा कि पहले ही जो बोलते हैं कि उन लोगों में कुछ दिया जाता है साथ ही वो प्रेव अगेरा कर रहे थे सुनने में आया कि 59 लाग 15 लाग जो भी देना चाह रहे थे तो ये इंडिया के लड़कियों को दो ना पाकिस्तानी लड़की से निकाए क्यों करना चाहते हैं मुझे इसका जवाब चाहिए फैजा नंसारी मैं आप से सवाल पूछ रहा हूं क्यों इंडिया में क्या लड़क क्यों ऐसा कर रहे हैं जब हमने पाकिस्तान के कलाकारों को जो पाकिस्तान के कलाकार हैं सिंगर से उनको इंडिया में अनुमती नीदी उनको बैन किया है तो फिर ये इंडिया में रहके ऐसा क्यों कर रहे हैं इनको भी बैन करना चाहिए अगर ये फैजान अंसारी नाम का व्यक्ति अगर जाता है पाकिस्तान तो सौरभ मिश्रा पंडित में ब्रामन होने के नाते ये दावा करता हूं कि ये दुबारे इंडिया में वापस कदम भी नहीं रख सकता है बिल्कुल ये बहुत गलत है और मैं तुनिशा जी के बारे में क्या वोलूं सबसे पहले तो ये इनका जो ब्रेक अप हुआ है 15 दिन पहले इनका ब्रेक अप हुआ था और ये क्या नाम था उस बंदे का जो मुसलिम बंदा था उससे उसने उसका प्रेम प्रसंग का मामला चल रहा था जो भी चल रहा था और इसका ब्रेक अप हुआ उसके बाद से और उस लड़की न सब रहके बस मैं यही कहना चाहूंगा जिससे कि हमारे देश में जो घटनाएं हो रही है यह सोसाइट की हो रही है अधिकतर आजकल हम लोग यही देख रहे हैं कि प्रेम प्रिसंग का मामला यह हिंदू मुसलिम और इन्हों इन से निकाय कर लिया इन्होंने इन से शादी कर लिए तो यह सब बंद करो बस मैं यही कहना चाहूंगा अगर फैजान अंसारी पाकिस्तान जाता है तो यह दुबारा इंडिया में नहीं आना चाहिए फैजान अंसारी मुर्दाबाद मुर्दाबाद